नमस्कार दोस्तों, हेलो गाइस, कैसे हो? पहचानो मुझे, मैं हूं आपका दोस्त प्रसाद और स्वागत करता हूं आपके मेरे चैनल पे जिसका नाम है PMGURU। तो गाइस, पहले तो मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहता हूं कि मैं पिछले कुछ दिनों से वीडियो नहीं बना पा रहा था और इसका कारण यह है कि मेरा माइक जो है वो ख़राब हो चुका था। तो इसकी भरपाई के लिए मैं आज बहुत ही धमाकेदार और बहुत ही अच्छी वीडियो लेके आया हूँ, जिसमें कि हम बात करेंगे एक सॉफ्टवेयर की जिसकी मदद से हम विंडोज़ में भी कोडिंग कर सकते हैं और जिसका नाम है turbo C++। तो guys, what is turbo C++ software? अगर आपको विंडोज़ में कोडिंग करनी हो, मतलब विंडोज़ में प्रोग्रामिंग करनी हो, तो आप इस सॉफ्टवेयर का यूज़ कर सकते हो। मतलब कि आपको लिनक्स की ज़रूरत नहीं पड़ती। बट अगर आप मेरी बात मानोगे, अगर आपको प्रोग्रामिंग में कुछ ऊंचा स्थान हासिल करना है, मतलब कि बहुत कुछ टॉप पर पहुंचना है, तो आपको लिनक्स आना ही चाहिए। आपको लिनक्स में कोडिंग करनी आनी ही चाहिए। बट अगर आप बिगनर हो, मतलब आप स्कूल में हो, आप कॉलेज में हो और आप प्रोग्रामिंग सीख रहे हो अभी, तो आपका काम इस सॉफ्टवेयर की मदद से चल जाएगा जिसका नाम है turbo C++ software. तो आज हम चार बातें देखेंगे। पहले तो हम इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कैसे कर सकते हैं, हम इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं। सेकंड, हम इस सॉफ्टवेयर को यूज़ कैसे कर सकते हैं। थर्ड, अगर हमें इस सॉफ्टवेयर में प्रोग्रामिंग करनी हो तो हमें उस प्रोग्राम में कुछ फंक्शंस, कुछ हेडर फाइल्स ऐड करनी होगी, वो कौन सी होती है। एंड फोर्थ वन is, यहाँ पे मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ कि जिसकी मदद से आप turbo C++ पे के किसी भी प्रोग्राम को उस जगह से बाहर कॉपी कर सकते हो और किसी भी प्रोग्राम को बाहर से turbo C++ software में कॉपी कर सकते हो, पेस्ट कर सकते हो। ओके, तो अब हम चलते हैं मेरे लैपटॉप स्क्रीन की तरफ। तो गाइज, अगर हमें turbo C++ software को डाउनलोड करना हो तो आप कैसे करोगे? तो पहले तो अपना गूगल क्रोम ओपन कर लो या फिर कोई भी ब्राउजिंग आपका जो सॉफ्टवेयर है वो ओपन कर लो और उसमें गूगल ओपन कर लो। सो मैं यहाँ पे अपना गूगल ओपन कर लेता हूँ। सो मैंने यहाँ पे गूगल ओपन कर लिया और मैं यहाँ पे सर्च करूँगा turbo C++। अब देखो यहाँ पे पहली साइट आएगी archive.codeplex.com, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे मैं इस साइट पे आ चुका हूँ। अब यहाँ पे आपको नीचे आगे यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा, step first download turbo C++ 3.2 from here. अब इस पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपका डाउनलोड जो है वो शुरू हो जाएगा।
अब देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक और आपकी विंडोज़ खुल चुकी है। यहाँ पे आपको अगेन करना होगा download turbo C++ software here. अब देखो यहाँ पे आपकी डाउनलोडिंग 8 7 6 5 4 3 2 1 0। अब यहाँ पे आपकी डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है। ये फाइल लगभग 7 MB की है, तो मैं इस वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर देता हूँ। अब देखो गाइज, यहाँ पे आपकी एक फाइल डाउनलोड हो चुकी है जो कि एक जिप फाइल है। तो मैं इसे पहले कॉपी कर लेता हूँ। तो मैंने इसे कॉपी कर लिया और मैं इसे अपने डेस्कटॉप पे स्टोर कर देता हूँ। ओके, अब मैं यहाँ पे इसे एक्सट्रैक्ट कर देता हूँ, एक्सट्रैक्ट here. अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक turbo.c.2.3.2 नाम की एक फाइल एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। अब मैं इसे ओपन कर लेता हूँ और इसमें turbo C++ नाम का एक जो सेटअप है मैं उसे इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो मैं इसे इंस्टॉल करने वाला हूँ नहीं, क्योंकि मेरे लैपटॉप में ये पहले से ही इंस्टॉल्ड है। तो आप इसे नेक्स्ट नेक्स्ट करके इंस्टॉल कर सकते हो। तो now second question कि हम इसे यूज कैसे कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पे जब आप इसे इंस्टॉल करोगे तब आपकी स्क्रीन पे एक turbo C++ नाम का एक आइकॉन आ जाएगा। आप इसे डबल क्लिक कर लो और इसे ओपन कर लो। अब देखो, अब यहाँ पे आपको कुछ ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। अब यहाँ पे आपको फाइल पे जाना है और यहाँ पे आपको न्यू पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप न्यू पे क्लिक करोगे आपके पास एक विंडो खुल जाएगी जिसमें कि आप अपने प्रोग्राम कर सकते हो। यहाँ पे मैं एक छोटा सा प्रोग्राम लूंगा एडिशन ऑफ 2 नंबर्स का। तो पहले #include stdio.h। उसके बाद अब देखो यहाँ पे एक बात आती है कि यहाँ पे हमें एक और हेडर फाइल ऐड करनी है जो कि है #include conio.h, मतलब कि कंसोल इनपुट आउटपुट.h। अब ये क्यों, ये मैं आपको इसी वीडियो में आगे बताऊंगा। और उसके बाद void main, main function, उसके बाद मैं 3 वेरिएबल डिक्लेयर कर दूंगा, a, b, और सम। ओके, मैं a और b की एडिशन को सम में स्टोर कर दूंगा। और उसके बाद scanf की मदद से मैं अपने यूजर से वो नंबर्स एक्सेप्ट कर लूंगा, %d %d। उसके बाद and A comma and B। अब यहाँ पे sum is equal to A plus B। अब मैं इन दोनों की एडिशन कर ली और उसको सम में स्टोर कर दिया। और उसके बाद printf addition is equal to percentage d। अब और यहाँ पे सॉरी एक बात ध्यान में रखो, यहाँ पे मैं कॉमा देना भूल गया था। ओके, तो यहाँ पे आगे आएगा, यहाँ पे मैं सम की वैल्यू को डिस्प्ले करा दूंगा। अब यहाँ पे जो है हमारा प्रोग्राम समाप्त हो चुका है। अगर आप लिनक्स में कोडिंग कर रहे हो तो आप इतना भी प्रोग्राम लिखोगे तो भी सफिशिएंट है, बट अगर आप Turbo C++ में प्रोग्रामिंग कर रहे हो तो यहाँ पे आपको दो फंक्शंस डेफिनेटली ऐड करने। वो दो फंक्शंस है, first one is clear screen और सेकंड है गेट ch। तो देखो यहाँ पे आपको क्लियर स्क्रीन आपके वेरिएबल डिक्लेयर होने के बाद तुरंत यूज कर देना है। सो CLRSCR clear screen. अब इसका फ़ायदा क्या है? अब इसका फ़ायदा ये है कि आपको आउटपुट स्क्रीन पे सिर्फ आपके प्रोग्राम का आउटपुट दिखाई देगा, मतलब उसके पीछे के जितने भी कैलकुलेशन है वो सब हाइड हो जाएंगे। अब आगे, अब आपको लास्ट में जब आपका प्रोग्राम खत्म होगा, आखिरी करली ब्रैकेट के पहले आपको गेट ch लगा देना है, गेट ch। अगर आपने ये गेट ch function का यूज़ नहीं किया तो आपका प्रोग्राम Turbo C++ में रन नहीं होगा। अब आपको समझ में आ गया होगा। तो देखो यहाँ पे मैंने एक हेडर फाइल इंक्लूड कर दी जिसका नाम है conio.h, console input output.h। तो ये क्लियर स्क्रीन और गेट ch जो है, ये दोनों फंक्शन जो है वो इस हेडर फाइल में ऑलरेडी डिफाइंड है, तो इसीलिए मैंने इस हेडर फाइल का यूज़ कर लिया है। अब देखो अगर आपने तीनों चीज़ों को यूज़ नहीं किया, conio.h header file, उसके बाद क्लियर स्क्रीन और गेट ch, तो आपका प्रोग्राम Turbo C++ में रन नहीं होगा। ओके, अब आपको समझ में आ गया होगा। अब हम इस प्रोग्राम को रन करके देखते हैं कि ये कैसे होता है। तो यहाँ पे हम इसे पहले कंपाइल कर लेते हैं और देखते हैं कि हमें कोई एरर तो नहीं आया। तो पहले कंपाइल कर लिया। यहाँ पे आप कंपाइल ऐसे भी कर सकते हो, कंपाइल टैब पे जाके कंपाइल पे क्लिक कर सकते हो, और उसका एक शॉर्टकट भी है, आप अल्टरनेट F9 दबा के भी ये काम कर सकते हो। तो मैं इसे क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मुझे 3 एरर्स आ चुके हैं। अब हम देखते हैं कि ये एरर्स क्या है।
सॉरी मैंने हेडर फाइल में गलती कर दी, <laughs> stdio.h था, मैंने stdioi कर दिया। अब अगेन मैं इसे सेव कर लेता हूँ। सॉरी मैं पहले सेव करना भूल गया था, तो मैं यहाँ पे सेव कर लेता हूँ। सेव, यहाँ पे मैं अपने प्रोग्राम का नाम डालूंगा add.c। यहाँ पे आपको .c extension लगाना है क्योंकि ये C program का प्रोग्राम है, C language का प्रोग्राम है। ओके, अब यहाँ पे प्रोग्राम सेव हो चुका है। अब मैं इसे अगेन कंपाइल करके देखूंगा। तो मैंने इसे कंपाइल कर लिया। अब यहाँ पे एरर जो है देखो 0 0 दिखा रहा है, मतलब कि मेरा प्रोग्राम जो है वो सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो चुका है। अब हम देखते हैं कि ये रन कैसे होता है। हम इसे रन करके देखते हैं। सो रन टैब पे जाओ और रन पे क्लिक कर लो। यहाँ पे भी एक शॉर्टकट है, आप Ctrl F9 करके भी रन प्रोग्राम को करवा सकते हो। तो मैंने इसे रन करवा दिया। तो यहाँ पे ये मुझे कुछ नंबर्स पूछ रहा है। सो मैं यहाँ पे 2 और 5 दे देता हूँ। अब आप देख रहे होंगे कि आपको आउटपुट स्क्रीन पे एडिशन is equal to 7 आ चुका है, मतलब कि हमारा प्रोग्राम जो है वो रन हो चुका है। ओके गाइज, अब बारी आती है हमारी ट्रिक की। मतलब कि अगर आपको आपके Turbo C++ के किसी प्रोग्राम को बाहर किसी दूसरी जगह कॉपी करना हो या फिर किसी बाहर के दूसरी जगह से आपको Turbo C++ में अपने प्रोग्राम को पेस्ट करना हो तो आप कैसे करते हो। तो आपको एक बात समझनी होगी कि यहाँ पे हम प्रोग्राम रन करते हैं तो ये प्रोग्राम कहीं ना कहीं तो स्टोर होते होंगे, आपको डेस्टिनेशन पता होनी चाहिए। तो डेस्टिनेशन क्या है वो मैं आपको अभी बताऊंगा। तो आपको जाना होगा आपके my computer या फिर this PC में। आपको यहाँ पे लोकल डिस्क C मिलेगा, आप उसे ओपन कर लो। अब यहाँ पे Turbo C++ नाम की एक फाइल आ गई जिसे ओपन कर लो। अब उसके बाद यहाँ पे आपको बिन नाम का फोल्डर सर्च करना है। तो यहाँ पे बिन नाम का फोल्डर मेरा कहाँ पे है, डिस्क फाइल के अंदर, डिस्क फाइल के अंदर Turbo C3 के अंदर यहाँ पे बिन नाम की फाइल है। अब देखो यहाँ पे जितने भी प्रोग्राम आपने रन करके रखे हुए हैं वो सारे प्रोग्राम यहाँ पे आपको लिस्ट हो जाएंगे। यहाँ से आप कोई भी प्रोग्राम को कॉपी करके अपने बाहर किसी भी जगह ले जा सकते हो। और अगर आपको दूसरी जगह से प्रोग्राम यहाँ पे कॉपी करके लाना हो तो आप डायरेक्टली उस फाइल को कॉपी करके आप इस फाइल में, सॉरी माफ करना, आप इस फाइल में एंटर मतलब पेस्ट कर सकते हो। बट एक ध्यान में रखना कि अगर आपका प्रोग्राम C का है तो उस फाइल को .c extension देना मत भूलना, और अगर आपका प्रोग्राम C++ का है तो आपको .cpp extension देना ज़रूरी है। सपोज मैंने ये फ्लैग नाम की फाइल यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दी, तो अब हम देखते हैं कि ये फाइल जो है वो Turbo C++ में ओपन होती है कि नहीं। तो फिर से चलते हैं Turbo C++ के अंदर। तो यहाँ पे मैंने फाइल, उसके बाद open, illegal file, okay boss, उसके बाद यहाँ पे मैंने flag.c, अब देखो यहाँ पे आ चुका है, तो मैं इसे क्लिक कर लेता हूँ और उसे ओपन कर लेता हूँ। अब देखो ये फाइल जो है, ये प्रोग्राम जो है, ये मैंने खुद से नहीं किया हुआ, ये मैंने दूसरी जगह से कॉपी करके लाया हुआ है, तो ये इसमें ओपन हो चुका है। अब देखो गाइस, ये थी बहुत ही सिंपल ट्रिक। अगर आपको बाहर कॉपी करना हो या फिर बाहर से कोई प्रोग्राम ला के यहाँ पे पेस्ट करना हो तो। So that's it for today guys. अगर आपको ये वीडियो पसंद आती हो तो इस वीडियो को लाइक कर दो, नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।